तो दोस्तो स्वागा था फिर से मेरी एक और नई वीडियो में और दोस्तो यहाँ पर इतना खतरनाक तरीके का एक्सिडेंट हो गया था और यहाँ पर जो है यह DCM गाड़ी जो है पीशे से जाकर जो है दूसरे ट्रक में लड़ी थी और इसका केविन जो है अंदर की ओर हैं फिलाल तो ड्राइवर साब बिल्कुल सेफ और से इसलामत हैं कि इनको जो है यहां पर हलकी फुलकी चोट आ गई थी तो दोस्तों वीडियो में बने रहेगा लास तक सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को दिखा कर बता देंगे और यहां पर आप जटका दिया जाएगा और यहां पर हलका सा आगे भड़ जाएगा और ड्राइवर साब को बिल्कुल सेफ निकाल लिया जाएगा तो दोस्तों अभी वीडियो में बने रहेगा लास तक और देखिएगा ड्राइवर साब अपने पैरों पर खुद चल कर जाएंगे क्योंकि यहां पर गाड़ी का केविन इतना बुरी तरहां से अंदर की और भागा जो की ड्राइवर साब की स्टेरिंग के ऊपर केविन आ गया था इसी के वज़िए से ड्राइवर साब बाहर नहीं निकल पाए और यहां पर आस्था यह किस वज़े से किस कारण हुआ है वो भी वी चकते हैं जो की आजमी जो है हाथ पैरों से निकालने का भी परियाज कर रहा है लेकिन इनकी जो टांगे हैं यहां पर काफी जादा फस गहीं है जो की केविन खिचेगा उसके बाद में ही जो है इनकी टांगे यहां पर निकल पाएंगी तो दोस्तों यहां पर आप देख चकते हैं ट्रक जो है हलके से जटका लगाएगा और ड्राइबर साब यहां पर बाहर आ जाएंगे तो दोस्तों वीडियो में बने रहेगा लार्स तक और यहां सक किस वज़े से हुगा आए वो भी आप लोगों को जो है वीडियो के माध्यम से बता देते हैं तो दोस्तों य कि DCM गाड़ी जो है यहां पर पीछे चल लए थी और आगे जो है यहां पर ट्रक एक और चल ला था और यहां पर थोड़ी बसती है और अचानक से जो है एक बच्चा निकल पड़ा और ड्राइबर साब ने जो है अचानक से ब्रेक मारे और यह गाड़ी जो पीछे चल गया है और ड्राइबर साब देखिए कैसे जो है यहां पर अपने पैरों पर स्वाइम आ रहा है यह तो ऊपर वाले का सुक्रा है जो ड्राइबर साब जो है यहां पर सही सलामत बच गया है जो कि एक मंदिर के सामने जस्ट यहां पर जो है यह हाथसा हो गया था जो कि एक कि इसके उपर इतनी महर हो गई जो कि यहां पर बिल्कुल बाल बाल बच गया तो ड्राइबर भाई यो चन्रोद है कि बहान को जो है सीमित स्पीड में चलाएं और देख बाल के जरूर चलाएं तो दोस्तों मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में इसी के साथ जैहिन मत्राइब।